हेलो एब्रीवन इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि किस तरीके से आप Scratch जुनियर को डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे और किस तरीके से ओपन करने पे वो दिखता है सबसे पहले आपको अपने Android फोन में Play Store खोलना है Play Store ओपन करके आपको यहाँ पे लिखना है Scratch और J-R तो आपको यह Cat आइकन वाला Option दिखने लगी है आपको इस पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद Install पे क्लिक करिए कुछ सेकेंड्स का टाइम लेगा आपके इंटरेट स्पीड के अकॉर्डिंग यह इंस्टॉल होने में इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको इसे ओपन पे क्लिक करना है ओपन पे क्लिक करने के बाद यह आपसे कुछ आप्शन्स मांगेगा पर अलाव क्लिक कर देना है दूसरी बार भी और यह तीसरी बार भी तीनों पे क्लिक करने के बाद यह इंटरफेस आपके सामने आएगा और इस पर लिखा रहेगा वेर आर यू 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 उजिग इसकूल होम और अदर्स तो अगर आपके स्कूल में करिकुलम में आड़ है और वहाँ पर आप करते हैं तो आप स्कूल चूज कर सकते हैं अदर्वाइज आप होम चूज करिए होम चूज करने के बाद स्क्राज जूनियर इस तरीकी का ओप्शन देगा जहाँ पर पहला ओप्शन यह होम बटन है और सेकंड ओप्शन यह कोश्चन मार्ग है और साइड में सாइटिंग्स को अप्शन है सबसे पहले सेटिंग्स देखते हैं उसमें क्या है सेटिंग से यहां पर आप इसकी लैंग्विज चेंज कर सकते हैं जैसे हम इंडिया में युज कर रहे हैं तो इंगलिष ही यूज करेंगे example दिलता, quick intro to scratch junior पर अगर आप click करतें तो एक video आपके सामने आएगी जिसमें scratch junior क्या है, ये किस तरीके से काम करता है, इसके बारे में एक quick introduction दिया गया है, जैसे यहाँ पर कुछ blocks को drag and drop करके एक character के motion को दिखाया गया है, मैं video को थोड़ा और आगे बढ़ाता हूँ और ये दिखाता हूँ कि किस तरीके से इसने अलग-अलग animations को किया है, आप reference के लिए इस video को देख सकते हैं, जिसे कि आपको एक idea हो जाएगा कि किस तरीके से scratch junior काम करता है, यहाँ से वापर जाने के लिए आपको right side में यहाँ cross पर click करना है, और cross पर click करके आप वापस से question mark के page पर आ जाएंगे, फिर यहाँ पर कुछ sample project दिए हुए हैं, जो की total 8 हैं, under the sea, farm, seasons, friends, dance, animal race, bump and quick intro, यह सारे ही project एक तरीके के examples हैं, जो आपको दिखा सकते हैं, कि किस तरीके से यह काम कर रहा है, जैसे अगर यह मैं friends वाला project पर click करता हूँ, तो यह project properly open हो जाएगा, project open होने के बाद, यहाँ पर दिखे left side में जो भी characters use किये हैं, वो आएगा, right side में जो भी हमने pages use किये हैं, और यह जिस तरीके से काम करता है, इसको run कराने के लिए हमें यहाँ पर green flag पर click करना है, और देखे यह, दो लोग इस तरीके से बाते कर रहे हैं, ठीक है, तो वापिस से चलते हैं home पर, मैं आपको one by one बताऊंगा कि कौन से block क्या होते हैं, उनको कैसे use करते हैं, तो आप यहाँ सबसे top left पे scratch junior के बगर में, जो यह home आइकन है, उस पर click कर दीजे, तो आप वापिस से इस page पर आ जाएंगे, वापिस से मैं home page पर ले करके जाता हूँ, और आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर क्या है, देखे, my project लिखा हुआ है यहाँ पे, तो my projects में, जिसमें scratch के बारे में, चीजें लिखी हुई है, कि scratch क्या है, scratch को क्यों बनाया गया, किसने बनाया, और क्यों लोग scratch को support करते हैं, तो आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं, अदर्वाइस मैंने introductory video में इसके बारे में बता दिया है, इंटरफेस guide में आप देखेंगे, कि एक numbers लिखे हुए यहाँ पे, 1 to 16, तो हर एक point सा क्या मतलब होता है, वो यहाँ पर दिया हुआ है, although मैं एक video बना रहा हूँ इसके बारे में, बट अगर आप चाहें, one by one देखना कि किसको क्या कहते हैं, तो आप अराम से देख सकते हैं, जैसे number one save है, या home page है, home page पे भी लेकर क्या हैगा और आपके project को save भी कर देगा, तो जिस भी number पे आप click करेंगे, उसके बारे में यहाँ right side में information यहाँ पर आ जाएगी, paint editor के बारे में इसी तरीके से यहाँ पर दिया हुआ है, कि किस तरीके से आप edit करते हैं, numbers के दवारा यहाँ पे किसको क्या बोलते हैं, जैसे हर एक blocks का naming दिया हुआ है, जैसे triggering block से लेकर के motion block, looks block, sound block, control block, end block इन सभी के बारे में, तो जब आप कोई भी programming कर रहे होंगे, और किसी समय पे आपको कोई project भूल गया होगा, कि इस project में इस block को क्या कहते हैं, तो आप यहाँ से reference लेकर के उसका नाम याद कर सकते हैं, तो वा platform आपको खुल करके आएगा, जिस पर आपको सारी informations one by one दी होंगी, left से लेकर के right तक number of यहाँ पे tools दिये हुए है, number of blocks दिये हुए है, जिनका use हम किसी भी character को move कराने के लिए करते हैं, by default यह cat यहाँ पे present रहेगी, जिसके बारे में हम आगे जानेंगी कि कैसे इसको move कराते हैं, तो I hope आपको यह समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आप phone में install कर सकते हैं, और किस तरीके से scratch junior आपकी phone में दिखेगा, मिलते हैं next वीडियो में, इसके introduction के साथ और हर एक blog को क्या कहते हैं, उसके बार में हम जानेंगे, तब दे के लिए, bye bye, take care.